YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
कांग्रेस की अपनी दावेदारियाँ हैं। कैथल से कांग्रेस विधायक रणदीप सुरजेवाला मैदान में उतरे हैं। कांग्रेस के नेताओं की ओर से लगातार प्रचार किया जा रहा है। इसी कड़ी में हमारे संवाददाता अनिल मोर ने खास बातचीत की है कांग्रेस के उम्मीदवार रणदीप सुरजेवाला से। क्या कुछ कहा गया है रणदीप सुरजेवाला की ओर से, आप भी सुनिए।
किस तरह का समर्थन आपको मिला है सुरजेवाला जी? किस तरह का समर्थन आपको मिल रहा है?
नमस्कार जी। अथाह प्यार और आशीर्वाद और स्नेह, नौजवानों का जोश आप खुद देख रहे हैं, गांव के साथियों का प्यार, शहर के साथियों का प्यार आप स्वयं देख रहे हैं। एक अप्रत्याशित जीत की ओर कांग्रेस बढ़ रही है और आप देखिएगा कि खट्टर सरकार जो अहंकार में सरोबार है, कल तो मुख्यमंत्री जी ने यहां तक कह दिया कि बावन सीट उनके पास हैं, तिरपनवीं जींद की सीट आए या ना आए कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर जींद का इतना घोर अपमान करेंगे, अहंकार, इतना ज्यादा घमंड, सत्ता के नशे में इतने चूर होकर मुख्यमंत्री जी बोलेंगे तो फिर जींद को भी उनकी आवश्यकता नहीं।
मुख्यमंत्री क- कल यहाँ पे थे, चुनाव प्रचार किया, कितना फायदा बीजेपी को हो सकता है, क्या लगता है अब दोबारा मुख्यमंत्री महाकुंभ में जाएंगे, स्नान करके आएंगे दोबारा?
पर खट्टर साहब तो हार स्वीकार करके चले गए। उन्होंने तो जींद का तिरस्कार किया, अपमान किया और ये कहा कि उन्हें जींद की आवश्यकता नहीं है। वो तो कहते हैं मेरे पास बावन विधायक हैं, तिरपनवा बने या ना बने उन्हें फर्क नहीं पड़ता, हमें फर्क पड़ता है, क्योंकि जींद जो है का एक विधायक खट्टर सरकार को चलती कर देगा।
इस बाइक पे कभी अशोक तंवर होते हैं, कभी दीपेंद्र हुड्डा आपके साथ होते हैं। दीपेंद्र हुड्डा आज से आ गए हैं, जो आप लोगों की दस साल की सरकार थी उस दौरान जो काम हुए उनका कितना फायदा मिलता दिख रहा है?
देखिए, जो हमने काम किए, चाहे वो रेलवे लाइन का काम हो, चाहे वो नई यूनिवर्सिटी बनाने का काम हो, चाहे वो बाईपास का काम हो, वो कांग्रेस की सरकार में हुए। पर यह भी सच्चाई है कि दो बार जींद जिले की पांचों सीट कांग्रेस पार्टी हारी। अब समय आ गया है वक्त बदलने का। एक समय में हम पांचों सीट जीतते थे, अब फिर वो जीत की शुरुआत जब जींद से होगी, ऐसा है सत्ता में हिस्सेदारी भी आएगी, चौधर भी आएगी, पर चौधर बांगर को से पहले जनता की होगी, बांगर की।
कांग्रेस चौधरी आएगी, बिल्कुल देखिए, रणदीप सुरजेवाला लगातार चुनाव प्रचार में लगे हुए हैं। कैमरामैन जतिन के साथ अनिल मोर, Khabrain Abhi Tak, जींद।